हेलो वीवर्स कैसे हो आज सब? मैं वेलकम करती हूँ आपके अपने channel believe me you are beautiful by Simi. और यूट्यूब पे मेरा एक और चैनल है जिसका नाम है सिमी ट्रिपल सिक्स टैरोट। और इंस्टा पे मेरी आईडी है Simi nine three five six. Personal paid reading के लिए आप मुझे इंस्टा पे मैसेज कर सकते हो या नीचे कमेंट में यूट्यूब पे भी वीडियो के नीचे मुझे आप मैसेज कर सकते हो। फिर मैं आपको बताऊंगी आपने मुझसे कैसे कांटेक्ट करना है। ओके, तो आज की रीडिंग बिल्कुल डिफरेंट है। आज की रीडिंग है उन बटरफ्लाइज के लिए जिनकी नई नई रिलेशनशिप शुरू हुई है, जिन्होंने अभी जिनको रिलेशनशिप में हफ्ता, दस दिन, महीने, छः महीने, एक साल हुआ है और अभी आप दोनों की लाइफ में आगे क्या होने वाला है, क्या चल रहा है, वो सब देखेंगे। और जिनकी पुरानी अगर रिलेशनशिप भी है तो वो भी इस वीडियो को देख सकते हैं, हो सकता है उनके लिए भी कोई मैसेज हो। <clears throat> तो पहले ये कार्ड मैं कर रही हूँ साइड पे, एनर्जी ओरेकल डेक से मैं शुरू करूँगी। ये मैंने सारे साइड पे कर दिया। और फर्स्ट है मैसेज स्ट्रेटजी। ये देखिए यूनिवर्स ने कुछ लिख दिया है आपके लिए, कोई बन गया, एक प्लान बना दिया गया। Blossoming abundance, wow, caring connection. इस समय आप दोनों बहुत हैप्पी हो। आपको लगता है, आपके पर्सन को लगता है कि आप उनसे बहुत प्यार करते हो और उनको भी ये लग रहा है कि आप उनसे बहुत प्यार करते हो। और आपको इनके साथ मिलके ना ऐसा फील हो रहा है जो कभी भी आपको फील नहीं हुआ। ऐसा लव आपको, ऐसा प्यार, ऐसी केयरिंग आपको कभी भी फील नहीं हुई जैसी ये करते हैं जर्नी। और ये देख लो, ये आपकी डेस्टिनी में था, ये आपकी जर्नी में ये टाइम आना था। वाह, woman holding a heart, door to personal healing and happiness. और इस समय आप जब, हो सकता है कि कोई पिछले पुराने रिश्तों से निकल रहा है, आप हील हो रहे हो और आप हैप्पीनेस ग्रैब कर रहे हो अपनी तरफ। ओ my God, man holding a heart, ये देखना, woman holding a heart, man holding a heart, caring connection, सारे एक दूसरे से रिलेटेड है। अभी हम टैरो से लेते हैं। हम्म, ये ले ले। The sun, oh my God, thank you universe, thank you God. Strategy और मेजर अरकाना का सबसे बड़ा कार्ड द सन का। <clears throat> खुशियाँ, हैप्पीनेस, ब्लॉसमिंग अबंडेंस हमारे पास पहले ही आ चुका था। दूसरा, ओ गॉड, एंजल्स कहाँ हो आप, दिखते क्यों नहीं हो? बस मुझे दिख जाओ एक बार। <laughs> Thank you angels, thank you universe, thank you, thank you, thank you. Two of love, ये रहा टू ऑफ, टू ऑफ कप, मैंने टू ऑफ लव कह दिया। Two of cup, two of cup, वाह, thank you universe. Blossoming abundance के ऊपर ये आया, द सन आया, केयरिंग कनेक्शन, ये ले लेते हैं, क्या आता है? The emperor. हो सकता है अगर किसी किसी की नई रिलेशनशिप शुरू हुई है ना तो अभी आप इस बंदे को समझ नहीं पा रहे। ये जब भी आपसे बात करते हैं, बहुत लिमिटेड बात करते होंगे और आपको ऐसा लगता होगा कि ये बहुत ईगो वाला इंसान है। अब यहाँ से ले लेते हैं। किंग ऑफ़ वैंड बहुत अट्रैक्शन है इस समय इनको आपकी तरफ़। ये यहाँ रख लेते हैं। Man woman holding a heart ये यहाँ से ले रही हूँ मैं। एक ही कार्ड उठाना है मुझे। दो दो आ जाते हैं। King of wands king of wands king of wands knight of wands ये किंग ऑफ़ वैंड्स दोनों तरफ़ से पैशनेट हुआ और लग रहा है कहीं कई लोगों की ज़िंदगी में इस समय दो पर्सन है। <clears throat> और आपको समझ नहीं आ रहा कि किसको एक्सेप्ट करूँ, किसको आने दूँ अपनी लाइफ में, इस तरह से रखूँ तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। Okay door to personal healing and happiness ये वाला कार्ड ले लेते हैं। Knight of pentacles okay and man holding a heart ये वाला ले लें। ओ गॉड पेज ऑफ़ कप ये देख लो। बहुत अच्छे कार्ड आए। तो कंग्रेचुलेशन अगर आप किसी पुरानी रिलेशनशिप में से निकल के अगर किसी नई रिलेशनशिप में आए हो और आपको लग रहा है डर कि पहले की तरह ही क्या मेरे साथ धोखा तो नहीं हो जाएगा, मैं ये कार्ड ऐसे रख लेती हूँ ताकि आपको सारे दिखें। इस तरीके से भी रख सकती हूँ, इस तरीके भी रख, ऊपर वाले तो मैंने ऐसे रख दिए। सबसे पहले आया स्ट्रेटजी। देखिए, यूनिवर्स ने ना आपके लिए हैप्पीनेस, आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ लाने के लिए सब कुछ लिख दिया एक नोट। अगर आपने कोई दुख सहे हैं, आपने परेशानियाँ सही हैं, आपको लगता है कि अब मुझे लाइफ में किसी का प्यार नहीं मिलने वाला, तो आपके लिए एक नया पर्सन आपकी लाइफ में आ रहा है। ये भी तय फिक्स है। और दूसरी बात यह है, ऑनलाइन के ज़रिए आप मिल सकते हो। जिनके पास कोई नहीं है उनकी बात कर रही हूँ, और जिनके पास ऑलरेडी जो मिले हैं <clears throat> और आपको समझ नहीं आ रहा क्या ये पर्सन मेरे लिए ठीक है, क्या ये मुझे परेशानी तो नहीं देगा कोई लाइफ में, क्या ये मुझे धोखा तो नहीं देगा, तो आप देख सकते हो धोखे का एक भी कार्ड नहीं आया। अट्रैक्शन का कार्ड आया है किंग ऑफ वैंड का, नाइट ऑफ वैंड का कार्ड भी अट्रैक्शन का दिखाता है, दिखाता है कि वो अभी आपके पर्सन जो आपकी लाइफ में है ना, उनका ध्यान सिर्फ आप पे है और बहुत पैशनेट है वो आपके लिए, बहुत ज़्यादा पैशनेट। मुझे लग रहा है कि आप भी बहुत पैशनेट हो उनके लिए। आप भी सिर्फ सोते उठते जागते बैठते सिर्फ आप फ़ोन ही चेक करते हो, उनका फ़ोन आया कि नहीं आया, उनका मैसेज आया कि नहीं आया, क्या कर रहे हैं वो, सो रहे हैं जाग रहे हैं। मतलब अभी जो स्टार्टिंग में वो बटरफ्लाइज वाला टाइम होता है ना, वो चल रहा है आप लोगों की लाइफ में। एक मतलब एक नए पर्सन को जानना, वो कैसा है, वो वो उसकी सोच कैसी है, वो कैसे मुझे अटेंड करेगा आगे जाके? लाइफ में मेरे साथ कैसा बिहेव करेगा? क्या मैं गलत कर रही हूँ इससे रिलेशनशिप में जाके? लेकिन नहीं, ये यूनिवर्स ने आपके लिए जर्नी फिक्स किया हो सकता है किसी के साथ रीडिंग मैच करे, किसी के साथ रीडिंग मैच ना करे। तो जिनके साथ अभी तक रीडिंग मैच नहीं की तो ये रीडिंग आपके लिए नहीं होगी। आप कोई दूसरी रीडिंग देख लो मेरी। और तीसरा हमारे पास आया था <clears throat> door to personal healing and happiness, इसके लिए आया नाइट ऑफ़ पेंटिकल। और अब इस बार इस रिलेशनशिप में ना आप बहुत स्लो चल रहे हो ना, हमारे लिए नाइट ऑफ़ पेंटिकल बहुत स्लो चल रहे हो। चाहे आपके पर्सन आपकी तरफ़ तेज़ी से आना चाहते हैं, चाहे वो आपको ऐसे हक करना चाहते हैं जैसे इस पिक्चर में है, लेकिन आप अभी डिस्टेंस पे हो। अब आप, अगर आप पहले अपनी लाइफ में आप किसी को झेल चुके हो, धोखा खा चुके हो, तो अब आप कह रहे हो नो, इतनी जल्दबाजी में मैंने डिसीज़न नहीं लेना, अभी मैं सोचूँगी समझूँगी फिर मैं डिसीज़न लूँगी या लूँगा। ये वाला कार्ड नहीं दिख रहा तो मैं यहीं रख रही हूँ इसको, ठीक है, ताकि मैं बताना तो मुझे ही है। तो अभी आप लोगों की लाइफ में ये चल रहा है। हमने कार्ड लिए थे, मैंने एनर्जी ओरेकल डेक से लिए आपके सामने आए, मैंने टैरो से भी लिए तो आपके सामने आए। और ये पर्सन भी ना आपकी तरफ बहुत अट्रैक्ट है। और अभी ये भी जैसे इन्होंने पहले पेज ऑफ का बहुत छोटा सा मैसेज भेजा होगा आपको, हाय हेलो क्या कर रही हो, खाना खाया, सो गई, बस इतना ही पूछते होंगे। लेकिन आगे जाके ये रिश्ता बहुत अच्छा बनेगा। ये सोलमेट वालों की रीडिंग होगी आज। केयरिंग कनेक्शन को, केयरिंग कनेक्शन के साथ साथ टू ऑफ कप का कार्ड भी आया, जो एंजल्स, देखिए एंजल्स, एंजल्स सपोर्ट कर रही हैं इस रिश्ते को। ये यूनिवर्स ने बनाया, ये द सन स्ट्रेटजी, देखिए ये आपकी किस्मत में यूनिवर्स ने लिखा है। ब्लॉसमिंग अबेंडेंस आ रही है, सब कुछ मिलने वाला है अब आपको। जितना रोना धोना था रो धो लिया अब आपने। अगर आप पुरानी रिलेशनशिप से किसी से परेशान होके निकले हैं और नई रिलेशनशिप को वेलकम कर रहे हैं तो आप खुश हो जाइए, ये जेन्युइन है इंसान आपके लिए। और अभी हम ले रहे हैं मैसेजेस, चाहे पुराने हों आपके लवर्स, चाहे जैसे कोई पुराना रिश्ता है या नया रिश्ता है, जैसा भी है उसके लिए सबके लिए हो सकता है मैसेज मैच करें, हो सकता है किसी से भी मैच ना करें। I am afraid to lose you, मैं डरता हूँ तुम्हें खोने से। <clears throat> दूसरा message, I can't let go of you. हो सकता है किसी कोई पुराना भी जो आपकी पुरानी रिलेशनशिप जो है उसमें भी कई लोग पुरानी रिलेशनशिप में हैं तो उनके पर्सन के ये मैसेज आए हैं कि मैं तुम्हें डरता हूँ खोने से, मैं तुम्हें नहीं छोड़ सकता। If I could go back in time I would handle us differently अगर मैं टाइम में पीछे जा सकता तो इस सिचुएशन को मैं दूसरे तरीके से हैंडल करता। ड्रग्स एंड अल्कोहल हो सकता है कि जो पर्सन अभी आपकी लाइफ में आया वो ड्रग अल्कोहल ले रहे हैं, या जो पिछले जो चले गए हैं, जो आपसे दूर हैं, वो ये कर रहे हैं काम। My life is mess right now मेरी लाइफ मतलब कहते हैं बिखर गई है। और हो सकता है जो आपकी नई, आपकी लाइफ में अभी आ रहे हैं, उन्होंने भी पहले कहीं धोखा खाया हो। Please do what is best for your heart अब बताइए, क्या है आपके लिए हार्ट के लिए बेस्ट? आप बताइए। You are so different from everyone around me तुम उन सबसे अलग हो जो मेरे आसपास हैं। अगर किसी की नई रिलेशनशिप बनी है ना तो उसके लिए भी मुझे ये लग रहा है कि उस पर्सन ने भी धोखा खाया जो अभी तक मैसेजेस आए हैं मुझे। नहीं तो इतने सारे मैसेजेस में से यही मैसेज आए हैं। और आ सकता है, हो सकता है आपने भी धोखा खाया कहीं से तो आप भी समझ नहीं पा रहे कि क्या करूँ। और यही है please do what is best for you heart कृपया करके समझो कि तुम्हारे हार्ट के लिए क्या स्पेशल है। बहुत सारे मैसेज हो सकते हैं। ये नहीं कि जो लिखा है मैं वही पढ़ूं। मतलब जो देखिए, एक इंसान आपकी लाइफ में आया, वो भी आपसे ये कह सकता है कि देखिए मैं आपको प्यार करता हूँ, लेकिन आप वो करना जो आपका दिल कहता है। आपका दिल बताएगा कि आपके लिए क्या बेस्ट है। आपके दिल को पता है आपके लिए क्या अच्छा है। आपको लगता है कि नहीं, पहले बहुत धोखे हो गए, अभी हिम्मत नहीं है और धोखे खाने की, तो थोड़ा स्पेस दीजिए, मत कीजिए जल्दबाजी। और उनको भी बताइए कि देखिए मैंने धोखा खाया है, मैं अभी एकदम से किसी रिलेशनशिप में नहीं जाना चाहती, मैं अपने आप को हील करना चाहती हूँ। और अगर आपने फर्स्ट टाइम रिलेशनशिप बनाई है तो उनको भी बताइए कि देखिए धोखा मैं बर्दाश्त नहीं करूँगी। सबसे पहली बात, आज लड़कियों तुम सुनो, पहले मैं ये मैसेज पढ़ लूँ। The passion is too much, ये तो मैंने बता ही दिया था, ये देख लो किंग ऑफ वैंड का card. Passion is too much, passion is too much. आपके सामने कार्ड खोले। No one understand me but you, कोई मुझे नहीं समझता, सिर्फ तुम समझते हो।
I need to hold back my true feelings for you मैं अपनी ट्रू फीलिंग्स को पकड़, रोकता हूँ तुम्हारे सामने प्रकट करने से। ये आपके पर्सन के मैसेज दूसरी बात ये जो सबसे इम्पोर्टेंट था। आप लोग रिलेशनशिप में आ जाते हो, बहुत अच्छी बात है। लेकिन आप क्या करते हो? आप एक इंसान के साथ चार साल, पाँच साल, सात साल, दस साल रिलेशनशिप चलाते हो। क्या ये ठीक है? अगर देखिए, अगर तो आप ये सोच रहे हो, अगर मेरी रीडिंग वो लोग देख रहे हैं जो शादी को इम्पोर्टेंट नहीं समझते तो ये मैसेज उनके लिए नहीं है। जो मैं अभी बोलने वाली हूँ, ये उन लोगों के लिए इम्पोर्टेंट नहीं है जो शादी को इम्पोर्टेंट नहीं समझते। वो ये मेरा मैसेज ना सुने, स्किप कर दे मेरी वीडियो को। लेकिन जो समाज में शादी को इम्पोर्टेंट समझती हैं लड़कियाँ खास तौर से, जो कि मुझे भर भर के मैसेज आते हैं पूरे दिन रात, मैं सिर्फ आपको इतनी बात बोलूँगी, प्यार करना गलत नहीं है, बट जिस दिन आपको सामने वाला ये बोलता है ना आई लव यू, आप आई लव यू टू बोलने की बजाय उनसे ये पूछो, क्या आपके मम्मी पापा इस रिश्ते के लिए एग्री होंगे? क्यों, क्या होता है दो साल, चार साल, पाँच साल, क्योंकि लड़कियाँ मेरे आगे रोती हैं फ़ोन पे, तो मेरा दुख होता है मुझे उन बातों का। तो मैं तभी एडवाइस उन बच्चों को दे रही हूँ जो मुझे फॉलो करते हैं, जो मुझसे प्यार करते हैं। ठीक है, जो हो गया मिट्टी डालो, लेकिन अभी अगर आपने किसी रिलेशनशिप में जाना है, सामने वाला बोल रहा है आई लव यू, उसे ये बोलना है क्या आपके मम्मी पापा इस रिश्ते के लिए मानेंगे? और अगर आपकी शादी की एज है, समझ लीजिए twenty five, twenty two, twenty eight, twenty two से ऊपर है, टाइम वेस्ट नहीं करना। क्योंकि क्या करते हैं लोग, ये बोल देते हैं प्यार कर लो, प्यार पूछ के नहीं करते ना पेरेंट्स से, लेकिन शादी पेरेंट्स से पूछ के करते हैं। फिर क्या होता है, फिर लड़कियां रोती हैं, बाद में उनको ये दे बोल दिया जाता है कि नहीं मम्मी पापा नहीं मान रहे। तो इस तरीके से किसी की लाइफ ख़राब हो जाती है। इसीलिए मैं, मेरे जितनी पर्सनल रीडिंग्स आती हैं, जितनी पर्सनल रीडिंग आती हैं, मैं सबको नहीं लिखा सकती। बच्चे मना करते हैं, आंटी हमारे कमेंट मत दिखाना, आंटी मत बताना हमारे बारे में। सिर्फ मैं इतना बता रही हूँ, कोई बोले ना आई लव यू, तो उससे पहले ये बोलना अपनी मम्मी से मेरी मम्मी की बात करा दे। है गट्स तेरे में, कर सकता है तो इतना? अगर उसका प्यार सच्चा होगा दो सौ परसेंट अपनी मम्मी पेरेंट्स को बताएगा, आपके पेरेंट्स से आप उनकी बात कराएगा। जिनको बुरा लग रहा है वीडियो छोड़ के चले जाओ, नो प्रॉब्लम।
कमेंट में नहीं लिखना बुरा आके कि आपने ये क्यों बोला। वीडियो छोड़ दो, चले जाओ। लेकिन जिन, जो मेरी आवाज़ को सुनना पसंद करते हैं, जो मुझे बहुत प्यार करते हैं, मैं नहीं चाहती उनकी लाइफ में दोबारा से कोई खिलवाड़ हो। इसलिए स्ट्रेट फॉरवर्ड बनना है। वो बोलता है, नहीं, कल परसों तरसों करा दूँगा कभी बात। बट आप बोलो तो सही, मैं तो आपको प्यार करता हूँ, आई लव यू. आपने बोलना फिर आई लव यू भी जब तेरी मम्मी की बात हो जाएगी मेरी मम्मी से तब बोलूँगी। आई लव यू टू तब बोलूँगी जब तेरी मम्मी की बात मेरी मम्मी से हो जाएगी। जो काम शुरू में हो जाए बहुत अच्छा होता है, बाद में बड़ा दुख होता है फिर, क्योंकि नई नई बात आप भुला सकते हो। एक दो दिन की किसी से बात की हुई आप भुला सकते हो, चार पाँच दस साल का रिश्ता आप नहीं भुला सकते। तो प्लीज़ गर्ल्स, कोई आपका मिसयूज़ ना कर सके, आपको ही स्ट्रोंग बनना है। मैं कुछ नहीं कर सकती। और दूस, दूसरी बात ये, दुनिया का कोई भी इंसान कुछ नहीं कर सकता। ये सब फेक होता है कि आपका प्यार आपसे मिला दिया जाएगा, आप इतने पैसे दे दो, इतनी झाड़ फूक करा लो, ये करा लो, फलाना ढकाना, ये जंतर मंतर कर लो, कुछ नहीं होता। ये बकवास की चीज़ें हैं। वो आप लोगों को उल्लू बनाया जाता है। मुझे मैसेज आते हैं, मैडम हमारे पचास हज़ार लग गए, मैडम हमारा डेढ़ लाख लग गया, मैडम हमारे ढाई लाख लग गए, मेरी गर्लफ्रेंड वापस नहीं आई, उन्होंने इतने पैसे लिए थे, उन्होंने ये किया था, उन्होंने वो किया था। एक बेचारे लोग वैसे दिल से दुखी होते हैं और दूसरा उनसे लाखों रुपए लेके बैठ जाते हैं। तो प्लीज़ गर्ल्स, मैं सिर्फ तुम्हारे लिए स्पेशल बोल रही हूँ बेटा, आने वाली लाइफ को तुम ही लोग सुधार सकते हो अपनी, तुम ही स्ट्रोंग बन सकते हो और तुम ही सब कुछ कर सकते हो। कोई दूसरा कुछ नहीं कर सकता तुम्हारी लाइफ के लिए। प्यार करो, बहुत अच्छी बात है, लेकिन प्यार करने वाले को दिखा दो कि तुम्हारे में गट्स हैं। तुम यूज एंड थ्रो की चीज़ नहीं हो, चाहे लड़के हो चाहे लड़कियां हो। बी अवेयर, ओके। आज मैंने कुछ ज़्यादा ही बोल दिया, लेकिन मैं क्या करूं, <clears throat> जब मुझे रोते धोते बच्चों के मैसेज आते हैं ना इतने, तो मैं क्या करूं, मैं इसी तरीके आप लोगों को समझा सकती हूँ, मैं और तो कुछ कर नहीं सकती। चलिए अभी मैसेज ले रहे हैं। मैंने ये मैसेज तो सारे पढ़ दिए थे आप लोगों के सामने, अभी आप वीडियो पोस्ट पीछे करके देख लेना। और अभी हम ले रहे हैं messages. Past life relationship you have now each other before. तो लग रहा है कि कई लोगों जो अभी आपके पर्सन मिले हैं ना आपको, पास्ट लाइफ से ही आप दोनों का रिलेशनशिप है, तभी आपको अट्रैक्शन भी बहुत ज़्यादा हो रही होगी उनकी तरफ। Free yourself, it's time to take back control of your life. अपने थॉट्स, नेगेटिव थॉट्स से अपने आप को फ्री करो। एक कमरे में जो बैठ के रोना शुरू कर दिया दिन रात, उसको बंद करो, खुश रहना सीखो, सेल्फ लव करो।
फिर तो कोई आएगा ना लाइफ में, बंद कमरे में कौन घुस जाएगा? ओ गॉड, देखिए passion passion and passion is too much का मैसेज भी था। आप पढ़ लेना रिवर्स करके मेरी video. Allow your allow your heart and soul to shine with joy. Allow करो अपने आप को, फ्री करो। अगर कोई सामने वाला पर्सन लग रहा है कि अच्छा है, दिल नहीं मान रहा, पेरेंट्स की बात करा दो। और अभी बाकी जो समझाया तो रिवर्स में वीडियो फिर देख लो। विल विजडम माइंड, वाह ग्रेट। ये रिश्ता यूनिवर्स ने बनाया है, आपको सब कुछ मिलने वाला है। ओ God, the journey, the journey, the journey, the journey. ये ये इंसान ऐसे नहीं आया आपकी लाइफ में, जिनका प्यार अभी शुरू हुआ नया नया, चाहे वो धोखा खा के दूसरी रिलेशनशिप में है, ये ये डेस्टिनी ने फिक्स किया था ये प्यार। पर करना क्या है, पेरेंट्स को बीच में इन्वॉल्व करना है। इफ़ यू बिलीव, बिलीव करते हो कि ये जर्नी यूनिवर्स ने लिखी है, बिलीव करते हो तो खुश हो जाओ। अपॉर्चुनिटीज आ रही हैं आपके पास, अबेंडेंस, हैप्पीनेस, ब्लॉसमिंग अबेंडेंस भी हमारे पास आया था। वाह, oh God, a new start is coming. Thank you universe. It's time to take action. और अब आपको एक्शन लेना है, आगे बढ़ना है लाइफ में, स्टक नहीं करना अपनी लाइफ को। रोमांस, और क्या चाहिए, रोमांस। और नीचे भी कार्ड हमारे पास कितने सारे आए, passion, passion, past life relationship. आज की रीडिंग तो भर भर के रोमांस वाली है। ट्रू लीडर्स, ये देख लीजिए, यही है आपका सोलमेट जो अब आपकी लाइफ में आया है, यही है। ग्रीफ, अब आपको दुख में नहीं रहना, इस एनर्जी से निकलना है, इस एनर्जी में नहीं रहना कि नहीं नहीं सब दुख ही देंगे, सब दुख ही देंगे, कोई सुख नहीं देगा। अरे जो चला गया उसे जाने दो, जिंदगी की एक नई शुरुआत करो। बट करनी कैसे है, बीच में पेरेंट्स को लाना है, आप अपने मन से नहीं करनी, बड़ों को बीच में लाना है, ताकि पाँच साल दो साल बाद ये ना सुनना मिले कि मेरे पेरेंट्स नहीं मान रहे। तुरंत से पेरेंट्स को बताना है। पेरेंट्स से बड़ा सच्चा दोस्त कोई नहीं होता, ये लिख लो एक कॉपी पे। चाहे तुम करोड़ सहेलियां बना लो, करोड़ दोस्त बना लो, पर असली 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 दोस्त सिर्फ माँ बाप होते हैं और कोई नहीं होता। ओके जी, अभी मैंने ये ले लिया, अभी मैं वॉवल्स ले रही हूँ, तो देखते हैं कि आपके पर्सन का नाम जिनके साथ अभी आप हो आए हो रिश्ते में, उनका नाम। मैं तो सोच रही हूँ ऐसे ही बिखर जाएं सारे, ये ये उलझ जाते हैं ना। आज की रीडिंग बहुत अच्छी थी। Thank you angels, thank you universe, thank you.
आपके पर्सन अगर कोई चले गया ना आपकी लाइफ से, वो भी वापस आएगा। उनके लिए मुझे एक गाना वो भी याद आ गया थोड़ा सा ऐसे ही कि तेरी उम्मीद तेरा इंतज़ार करते हैं, ए सनम हम तो तुम्हें आज भी प्यार करते हैं। तो वो चाहे दूर चला गया पर भूला वो भी नहीं। मेरी आवाज़ अच्छी नहीं है ना, इसलिए मैं गा नहीं रही, फिर तुम लोग हंसोगे। मैंने ऐसे ही रख दिया, चलो ऐसे ही पढ़ लेते हैं। M Q C P X B J B T Q X O B M O H V G C S L W Y X O C V K M K W. देख लो, आराम इत्मीनान से एक मिनट पोज करती हूँ। बना लो अपने अपने पर्सन का नाम, खुश हो जाओ। चलो जी, अब रीडिंग अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना। फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। Believe me you are beautiful by Simi. Personal paid reading के लिए मेरे इंस्टा के पेज पे जाओ, सिमी नाइन थ्री फाइव सिक्स, या मुझे कमेंट में मैसेज करना। वैसे पेज पे करोगे तो मैं जल्दी रिप्लाई करती हूँ, क्योंकि कमेंट में पढ़ नहीं पाती कभी कभी। Okay viewers, bye, take care, love you lot.